दिलबर गर्ल नहीं बलकि इस हसीना संग है आर्यन खान का इश्किया साथ में किया न्यू यर सेलिब्रेट तो डेटिंग की उड़ने लग गई आफ़ा बॉलिवुड के किंग शारुक खान के शहजादे आर्यन खान भले ही अभी तक फिल्मों में हीरो नहीं बने हो लेकिन लगता है कि हसीनाओ के दिल में वो जरूर बस गए हैं कि शारुक के बेटे दिलबर गल नौरा फतेही को डेट कर रहे हैं तो अब उनके इश्क्या कितार पाकिस्तानी अक्ट्रिस के साथ भी जोड़े जा रहे हैं ये सब सुनकर आप भी सोच रहे होंगे कि भला आर्यन की लव लाइफ में वाकई चल क्या रहा है तो ज्यादा मत सोचिए आईए हम बताते हैं आपको इस पूरे माजरे के बारे में दरसल कुछ दिनों पहले ही आर्यन का नाम नौरा फतेही के साथ जोड़ा गया जब इन दोनों के साथ में पार्टी करते हुई की तस्वीर इंटरनेट पर वाइरल हो गई तब लोगोंने कयास लगाए कि इनके बीच कुछ तोज जरूर पक रहा है लेकिन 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 अब जो तस्वीर सोचल मीडिया पर वाइरल हुई है वो तो कुछ और ही बस बना रही है ये तस्वीर है आरियन खान और पाकिस्तानी अक्ट्रेस साधिया खान की न्यू यर्स एलिबरेशन की इस तस्वीर ने सब की निगाहें अपने उपर टिका ली है और ऐसा होगा भी क्यो नहीं आखिर शाहरुक के बेटे और साधिया की नजदीकिया इस तस्वीर में देखने को जो मिल रही है जहां फोटो में आरियन रेड कलर की टी-शिर्ट और डेनिम जैकिट पहने हुए नजर आ रहे है वही आक्ट्रेस साधिया ने ब्लक कलर का आउट्फिट पहना हुआ है खास बात ये है कि इस तस्वीर को किसी और ने नहीं बलकी साधिया ने ही अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया है बताया जा रहा है कि ये पार्टी दुबई में हुई थी इस फोटो के वाइरल होने के बाद से ही आरियन खान और साधिया की रिलेशनशिप को लेकर खबरे उठने लगी है साधिया खान 35 साल की पाकिस्तानी आक्ट्रेस है जो इमान, खुदा और मुहबत में भी काम कर चुकी है वहीं लोग एक बार फिर कंफ्यूज हो गए हैं कि आरियन वागे में किस आक्ट्रेस संग इश्क परमा रहे हैं क्योंकि इससे कुछ दिन पहले ही आरियन खान का नाम आक्ट्रेस और डानसर नौरा फतेही से भी जुड़ रहा था आरियन खान और नौरा फतेही के साथ में पार्टी करते हुए कि एक पोटो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हुई थी हाला कि वागे में आरियन किस हसीना को डेट कर रहे हैं ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है अब भले ही ये पता नहीं चला है कि आरियन का सीक्रेट अफेर किस अक्ट्रेस के साथ है लेकिन अब जल्द ही आरियन इंडस्ट्री में डेब्यू करने के लिए तयार है वो बात अलग है कि आरियन अपने पिता की तरहा परदे पर हीरो नहीं बलकि डारेक्टर और राइटर के रूप में करियर की शुरुवात करने जा रहे है आरियन खान ने हाल ही में अपने पहले प्रोजेक्ट की अनॉंस्मिंट की है उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करते हुए इस बात की जानकारी दी थी आरियन अपने पापा शाहरुखान के प्रोडक्शन हाउस के तरले अपनी पहली फिल्म का निर्देशन करेंगे